असलाम लीकुम स्टूडेंट आजक़धे हमारा लेक्चर है DC मोटर यानि डिरेक्ट करन्ट मोटर एक्चली जो मोटर है यह एक ऐसी अलेक्ट्रिकल ढिवाइस है जो अलेक्ट्रिकल इनर्जी को मेकैनिकल इनर्जी में कनवरड करती है जैसे किसी चीज़ को तो आगे से घुमना शुरू कर deze रूटेट करना स्टार्ट कर दे तो वह आक्चुली क्या कहला या मोतर देख और इसको जो है वह डीसी मोटर चाहते हैं और यह इसका इंटरौब स्ट्रॉक्चर है के इंटर्चर में हमारे पास एक क्वायल होती है magnetic field में उसको crunch देते हैं तो वो rotate करती है ठीक है तो आपके घर में आपके इदगिद बहुत सारी electrical appliances ऐसी होती है जिसमें motor का जो है वो इस्तमाल होता है mixer वगेरा washing machine, electric fan, बच्चों के toys वगेरा तो वहां पे motor जो है वो electrical energy को mechanical energy में convert करती है ठीक है वो है armature, armature actually number of coils wound होती है iron core के उपर और इस assembly को जो हम कहते हैं armature ठीक है तो यहां पे एक coil हमें नजर आ रही है लेकिन actually जो है वो बहुत सारी coils जो होती है वो iron core के उपर लपेटी हुई होती है तो उसको armature का नाम देते हैं ठीक है इस armature को रखा जाता है magnetic field के दर्मियान magnetic field जो है वो यहां पे permanent magnet से जो है वो प्रवाइड की जाती है यहां पे permanent magnet की जगह पे electrical electromagnet भी magnetic field प्रवाइड करने के लिए जो है वो इस्तमाल किये जा सकते है ठीक है उसके बाद जो है वो इस coil को energy दी जाती है लेनि यह electrical energy प्रवाइड की जाती है बैटरी से यहां पे जो electrical energy का source जो है वो यह बैटरी है ठीक है उसके बाद जो है यहां पे यहां पे यह जो split ring जो है वो नज़र आ रहे है yellow color के आपको यह split ring एक ring का half होते है half जुड़ा हुआ होता है एक end के साथ quail की हाफ जुड़ा हुआ होता है quail की दूसरे end के साथ और यह quail के साथ rotate करते है यहां पे यह split ring है यह as a commutator work करते है यह हर half rotation के बाद quail में crunch की direction को reverse करने के लिए जो है वो कि इस्तमाल होते है उसके बार जो है वो ये वाले ब्लू कलर के आपको नजर आ रहे कम्यूटेटर के साथ लगे हुए ये कार्बन ब्रशिस कहलाते हैं कार्बन ब्रशिस एक्चुली इस रोटेटिंग कौाइल और ये जो हमारा सरक्ट है जहां से हमने बैटरी लगाई हुई है इस एलेक्टिकल सरक्ट के दरमयान एक एलेक्टिकल कनेक्शन परवाइड करते हैं ठीक है ताके हमारी ये जो कौाइल जब रोटेट करें तो उसके साथ ये वाला जो सरक्ट है ये भी ना रोटेट कर जाए तो ये एक स्टेशनरी जो है वो स्पोर्ट प्रवाइड करते हैं हमारे अलेक्रिकल सरकूर्ट को जहां पर हमने बैटरी लगाई हुई है अनरजी का सोर्स लगाया हुई है और ये जो आर मेचर है उसके दरमयान ठीक है तो ये एक्चली होगे मेन पार्ट के जिसकी जो मगनेटिक फील्ड में रखा जाता है तो उसके उपर जो है वो एक फॉर्स अमल करती है वो फॉर्स टार्क पैदा करती है और उस टार्क की वज़ा से ये जो कौायल है ये ऐसे रोटेट करना शुरू कर देती है ठीक है ये वाली फॉर्स जो है वो मगनेटिक फॉर्स इसक करा magnetic field lines की मुझूदगी साबित होती है ठीक है इट मीन्स के जब एक conductor के अंदर करण्ट होता है तो इसके इद्गिद magnetic field की मुझूदगी यह बताती है कि यह conductor एक magnet भी है तो इस magnet को या इस करण्ट केरिंग conductor को जब हम इस magnetic field में रखते हैं यह एक्स्टरनल magnetic field में तो actually इस magnetic field और ये वाली जो magnetic field है इसके दर्मियान होती है interaction जिसकी वज़ा से इस conductor के उपर जो है वो एक force लगती है जो conductor को move करवाती है ठीक है तो actually ये है basic principle और force क्या होती है ये वाली F is equal to F I L B जिसमें I जो है वो current है conductor या coil के अंदर जाने वाला current है L जो है वो उसकी length है और B जो है वो magnetic field की strength है ठीक है यो इन तीन factors के उपर जो है वो depend करती है उसके बाद क्या हम conductor के उपर conductor जिस तरह से भी magnetic field में रख दें तो उसके उपर जो है वो ये ही ये वाली force अमल करेगी तो नहीं हम conductor को यानि ये हमारे पास conductor है जिसके अंदर current आई है तो ये वाली जो है वो अगर magnetic field इस तरह से इस direction में है तो जब conductor के दरम्यान और magnetic field के दरम्यान angle 90 का होगा तो तब इसके उपर जो है वो ये force अमल करेगी मतलब के एक conductor को जब आप perpendicularly magnetic field में place करेंगे तो उसके उपर ये force लगेगी ILB तो इसलिए basic यह होता है ILB sin of theta तो sin 90 तो इसलिए यहाँ पर maximum force यानि लिखी हुई है कि वो तब ही अमल करेगी जब conductor magnetic field के perpendicular पड़ा हुआ होगा अगर conductor के दरमयान यहीं यह conductor है और magnetic field के दरमयान जो है वो theta zero हो गया parallel दोनों हो गए तो यह force जो है वो फिर अमल नहीं करेगी ठीक है तो अब आजाते हैं हमारी motor की तरफ जिसमें हमने आर मेचर जो है वो एक rectangular coil की form में हमारे पास है तो इसके किस किस end पे force लगेगी तो हम यहां कहाँ देते हैं यह वाला जो end A है यह B है यह end C है और यह D है यहां से battery के जरीए हमने इसको positive terminal से जोड़ा हुए है यहां से negative terminal से जोड़ा हुए है तो जो red arrow है वो आपको यह जो red arrow है यह आपको क्रांट की direction के बारे में information दे रहे हैं कि क्रांट की direction यह है तो अब देखें कि इस coil का यह जो A B वाला end है और जो C D वाला जो end है coil के यह दोनों जो length है यह magnetic field के perpendicular की direction यह है तो इन दोनों end के उपर force लगेगी और force की direction जो है वो आपको yellow arrow की मदद से show की गई है ठीक है और magnitude क्या होगी I L B और इसके बाद जो end होगे यह वाले जो end है जिसको हमने यह A है यह B और यह C D तो यह जो A D वाला end होगा और यह जो B C वाल end होगा इन दोनों end के उपर force नहीं लगेगी क्योंकि यह दोनों end जो है वो कैसे पड़े हुए along the direction of the magnetic field तो इसलिए इन दोनों end के उपर यह वाली force जो है वो नहीं लगेगी ठीक है तो force जो है अब लगेगी यह A और B end पे और उदर से C और D end पे और yellow arrow की मदद से इसकी direction शोगी गई है force की magnitude तो होगी I, L, B ठीक है तो इसकी direction हम कैसे मलूम कर सकते हैं कि upward है downward है तो इसकी direction मलूम करने के लिए हम flaming का left hand rule जो है वो इस्तमाल करते हैं flaming के left hand rule की मदद से एक current carrying conductor जब magnetic field में रखा जाता है उसके उपर जो magnetic force अमल करती है I, L, B उसकी direction जो है वो हम easily मलूम कर सकते हैं तो यहाँ पे यह वाला जो है वो हमारे पास है flaming का left hand rule ठीक है तो यह conductor है इस तरह से magnetic field में पढ़ा हुआ है magnetic field की direction भी आपको नजर आ रही है conductor के अंदर जो current है उस जो आपका thumb होगा वो force की direction को indicate करेगा ठीक है इस तरह से conductor जब perpendicularly magnetic field के प्लेस किया जाएगा तो हम इन इस flaming के left hand rule की मदद से हम current की force की direction को जो है वो determine कर सकती है ठीक है उसके बाद जो है वो हम यहां पे अगर इसकी working की बात करें कि जब motor working करना शुरू कर देती है तो क्या होगा कि इस end को आपने positive के साथ जोड़ दिया यह हमारा negative है इधर से current जो है वो जा रहा है इधर से वापिस आ रहा है current की direction तो यह वाला end जो है वो A है यह B है यह C है य कर सकते हैं कि इस पर upward force लग रही है इस पर downward तो क्या होगा कि इस axis के गिर्द motor इस तरह से जो है वो rotate करना शुरू कर देगी current मसलसल आ रहा है तो सारी सी बात मोटर इस तरह से rotate करती जाएगी ठीक है तो commutator का यहां पर function क्या है for example यह commutator 1 कह ले और यह 2 कह ले ठीक है तो इ cd से attach है और cd में इस वकत क्रांट की direction downward है टॉर्क की sense को same रखने के लिए लाजमी बात है कि अगर यह इदर आती है coil यह अब half जब इसकी rotation complete होगी तो जाहरी सी बात है यह क्योंकि इसकी जो motion जो है वो rotation जो है वो यह इस तरह है तो a b जो है वो cd वाली जगह पर आ तो फिर जहां पर जब a b आएगा तोbang कांट की direction को सही करने के लिए जाएगा इस वाले कार्बन ब्रश के साथ टैच हो जाएगा ठीक है तो इस तरह से क्या होगा कि हमेशा क्रंट की डिरेक्शन जो है वो इस क्वाइल में यहां पे अपवर्ड ही रहेगी और यहां पे डाउनवर्ड ही रहेगी ताके जो इस क्रंट की डिरेक्शन की वज़ा से इसके अ यहां पर पे आजाएगा तो क क्रॉंट purposesan फंक्शन है तो क्म्युट में कौल को ये फंक्षन है और क्व Ini हां तो क्रॉंट rotating नहीं कर सकेगी तो इसलिए यह commutator का जो है वो basic function है ठीक है उसके बाद motor की speed को जो है वो speed up करने के लिए इन चार factor के उपर जो है वो depend करती है B magnetic field I current जो है वो इसमें आ रहा है N जो है वो इसमे number of turns ज्यादा करने से और A number of turns बढ़ाएंगे तब भी और coil का area बढ़ादेंगे तब भी तो यह main factor है जिनके उपर एक coil की rotation की speed जो है यह तेज हमने इसको करना है तो इसके उपर जो है वो depend करती है ठीक है उसके बाद जो है वो हम एक animation के जरीए इसको समझ सकते हैं कि actually coil rotate करती कैसे है तो यह देखें यहां पे अब हमारे पास यह वाला जो है वो हमारे पास DC का source आगया बैटरी और यह इस तरह से अब देखें इस coil के आगे एक ऐसे पंखा लगा हुआ हो तो पंखा गुमेंगा ना पिरह में हवा आएगी तो इट मींज के यह इसने electrical energy को mechanical energy में convert कर दिया अब लास्ट पे एक और effect जो के motor में होता है जिसको कहते है back EMF effect देखें back EMF effect कैसे आता है जब भी किसी coil को magnetic field में rotate करवाया जाए देखें coil rotate तो कर रही है ना magnetic field भी है तो इसमें magnetic flux होगा magnetic flux जो है वो उसमें change आएगा तो induced EMF होगी जो के बराबर होती है delta 5 divided by delta T के जब भी flux में change आएगा coil rotate कर रही है तो flux में change आएगा तो induced EMF जो है वो पैदा होगी और ये induced EMF इस battery के EMF को oppose करेगी यानि इस वकत इस coil में जो net EMF होगी वो होगी V minus E ये इसको oppose करेगी तो जैसे ही हमारी motor जो है वो start होती है तो क्या होता है कि EMF जो है वो zero होती है तो उस maximum current जो हो जाता है क्योंको उसको oppose करने वाला नहीं है कोई भी तो उसके बाद जब motor speed पकड़ लेती है तो ये जो बैक EMF है ये जो बैक EMF है ये भी maximum हो जाती है जब ये maximum होगी तो ये current को जो हो पोज करेगी जहारी सी बात है बैटरी के current को तो coil के अंदर current जो हो थोड़ा क convert करता रहेगा mechanical energy में convert करता रहेगा लेकिन क्या हो कि अगर इस motor के आगे कोई इस तरह की चीज अटक जाए या हम motor को पकड़ ले तो क्या होगा कि motor slow down हो जाएगी जब motor slow down हो जाएगी तो ये जो induced EMF है ये भी काम हो जाएगी जब induced EMF काम होगी तो इसके अंदर जो current होगा वो तो maximum होगा लेकिन उस maximum current ने जब coil को rotate करवाना है actually तो वो coil तो आगे से अटकी हुई है या उसको किसी ने पकड़ा हुआ है तो वो maximum current जो है वो फिर अपना काम नहीं कार पा रहा है या जितनी पीछे से electrical energy आ रही है वो नहीं आ पा रही क्यूंके अब motor slow down होने से EMF भी क importance है कि यह जितनी इनर्जी जो है वो पीछे से आएगी उतनी फिर आगे जुटलाइजेशन उसकी होगी अगर नहीं होगी overload हो जाएगी motor तो motor जो है वो फिर ज्यादा maximum current होने से motor जो है वो जाल सकती है ठीक है तो यह है basic motor का जो है वो principle तो यह actually सारा according lenses ला के according जो है वो work करत है ठीक है तो इसमें अगर कोई point जो है वो आपको ना समझाया हो तो फिर आप पूछ सकते हैं